न्यूज़ वॉइस, जो हर खबर से आपको कराए रूबरू। दिल्ली जयपुर हाईवे संख्या 48 पर उस वक्त भीषण हादसा हो गया जब सवारियों से भरी एक क्रूजर हाईवे पर खड़े ट्रक से जा टकराई। इस हादसे में क्रूजर में सवार एक ही परिवार की दो महिलाओं सहित पाँच लोगों की दर्दनाक मौत हो गई, जबकि क्रूजर में सवार बारह अन्य लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। सभी घायलों को इलाज के लिए अस्पतालों में भर्ती कराया गया है। यह हादसा आज सुबह सवेरे करीब पाँच बजे उस वक्त हुआ जब जयपुर के सामोद गाँव के रहने वाले ये लोग अपने दादा की अस्थियाँ प्रवाहित करके हरिद्वार से वापस जयपुर लौट रहे थे। सुबह जैसे ही करीब पाँच बजे क्रूजर दिल्ली जयपुर हाईवे संख्या 48 पर रेवाड़ी जिला के अंतर्गत ओढ़ी कट के समीप पहुँची तो अचानक तेज रफ्तार क्रूजर एक खड़े ट्रक से जा टकराई। इस हादसे में क्रूजर में सवार एक ही परिवार के पाँच लोगों की दर्दनाक मौत हो गई, जबकि बारह अन्य लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि हादसे में किस तरह क्रूजर के परखच्चे उड़ गए और क्रूजर बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई। इसी से सहज अंदाजा लगाया जा सकता है कि हादसा कितना भीषण था। इस क्रूजर में कुल सत्रह लोग सवार बताए गए हैं। घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस भी मौके पर पहुँच गई और सभी मृतकों के शवों को पोस्टमार्टम के लिए बावल के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुँचाया गया, जबकि सभी घायलों को अस्पतालों में भर्ती कराया गया है। वहीं पुलिस ने मामले की जाँच भी शुरू कर दी है। रेवाड़ी से न्यूज वॉइस के लिए संजय कौशिक के साथ अजय सागर अत्री की रिपोर्ट।
साढ़े चार बजे सुबह के करीब ये दर्दनाक हादसा हुआ। ये जो फैम ये जो फैमिली थी, ये हरिद्वार में, हरिद्वार जाकर वहाँ स्नान करके वापस आ रही थी। इनमें से बड़ा ही दर्दनाक हादसा हुआ ये और पाँच एक्सपायर हो गए हैं। अभी जाँच जारी है, कार्रवाई करवा रहे हैं।
कितने लोग थे सर इसमें?
करीब सत्रह के करीब लोग थे। ठीक है।